खास्तर जब यह विविद्न देशों में कानूनी रूप से पूर्ण है अमेरिका भारत नाइजीरिया इंडोनेशा सहीद अन्य देश इसलिए जालाई श्टायल के साथ संकोच करने का कोई कारण नहीं है देखे सबसे पहले तो इंटरनेशनल कोई भी कमपनी जब रेश्टर होती है उसको पूरा अपना ब्योरा देना होता हो किस तरीके से काम करेगी क्या उसके फ्यूचर प्लान है उसके बाद ही वहां की गौवर्मेंट उनको जो है रिलीज करती है मैं की ओर बता दू की काफी कमपनीओं की website आती है बोलतें बाहर किये विदेश किये लेकिन वह इंडिया से रन कर रही होती है कही न कहीं जाके वह आगे दगा दे जाती ही और बहुत सारे ईसी real company हैं। यदि आप लोग देखते होंगे टेग्राम में बहुत सारी बाहर की investment company आफा सांगे कि लोग आपको हेलो करते होंगे आपको investment करने का बताते होंगे इतना % इतने दिन में इतना % वो सब रियल कंपनियां होती हैं, ऐसा नहीं कि फेक कंपनियां, वो आज से कही साल पहले भी चल रही थी, आज भी चल रही है, इस चीज को हमने काफी बार वेरिफाई किया, तो जो बहार की कंपनिया है, वो जातर जैनुवन और सही होती है, लेकिन जो हमारे इंडिया में कंपनियां ऐसी बनती है, जो सिर्क बाहर के नाम पर आपको वेबसाइट की चमक दमक दिखा देगी, कहीं न कहीं आपको घुमा फिरा देगी उस तरीके से, कि आपको पता ही नहीं चलेगा कि ये कंपनिया बाहर की चलेगी, वो रियल कॉंसेप्ट आज भी चल रहे है, ले से प्रतिवन होने की चमता है, और इसे जारके प्रवंदन द्वारा बरवात करना संभव नहीं होगा, तो कहीं न कहीं इतनी बड़ी कम्यूनिटी हो चुकी, इतना बड़ा टीम, इतना बड़ा टीम साइज, ग्रूप, फैमिली मेंबर इतना सारे हो गये, कि ये कंपनी कभ होंगे, जो विरासत में मिल सकती है, और भगवान की इक्षा है, यह एक उमीद से ज्यादा आये होगी, जो हमारे जीवन की गुडवत्ता को हमेशा के लिए बदल देगी, दोस्तों, और आपकी कम्पनी ने चार पिलर ऐसे पकड़ रखे हैं, फ्यूचर शेयर हो गया, या लाइफ टाइम चलने वाले, आपकी कम्पनी जो है, जालाइफ इस्टाइल इसने सारा मैनेजबेंट उस तरीके से कर रखा है, कि आपको step by step सारी चीज़े जो होते हुए दिखने वाली है, इसके अलावा यहाँ पर देखे, यह उन्होंने का है, कि हम आपको USA share बाजार में लिस्टिंग के बारे में और अपडेट भेजेंगे और हम follow up भी करेंगे और आपको सुचित करेंगे, स्टाइक मार्केट में लिस्टिंग से पहले जालाइफ इस्टाइल FS1, FS2 बाइबेक प्रोग्राम की पेश कर रहे हैं जो अभी बाइबेक प्रोग्राम चल रहा है, कम अभी FS2 का एक हिस्सा खरीदने के लिए कमपनी खुद ही तयार है, FS2 का नियूंतम बाइबेक मूली यूरो एक होगा, FS2 का नियूंतम बाइबेक मूली यूरो दो होगा, हर कोई कमपनी के सुची बद्ध होने से पहले अपने कुछ FS1 और FS2 को बेचने पेशकस करने के आपकी फ्यूटर से रहे, यह पूरी तरह से कमपनी के विवेक पर इस आधार पर निर्धालित किया जाएगा कि इस कालिक्रम पर अच्छा पैसा कमाने के लिए सभी को अपने FS1 और FS2 को बेचने का अउसर देना क्या उचित है, ठीक है तो यहाँ पर देखिए, कमपनी इस पर पर से कमपनी इस में इस प्रोग्राम को लेके आई है और यहाँ पर वाकई में यह बाइबेक प्रोग्राम जोगा यहाँ से आपको इंकम जरूर मिलने और अच्छे दिन के लिए कामना करतें, बाकी मैं आपको इस ट्रीम को पर ले आके कुछ दिखाना चाहूंगा, त क्ञोंगा।